Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज मैं बनाने जा रही हूँ मज़ेदार सी काले चने की चाट। काले चने कोशिश करते हैं सभी लोग अपने बच्चों को खिलाने की, क्योंकि काले चने काफ़ी ताकतवर होते हैं और ये सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद होते हैं। तो सभी लोग कोशिश करते हैं कि रात भर पानी में भिगो करके चने रख दिए जाएं और सुबह बच्चों को खिला दिए जाएं, लेकिन बच्चे खाते नहीं हैं। अगर आपके भी घर में बच्चे चने ऐसे नहीं खाते हैं तो आप इस तरीके से बच्चों को चाट बना करके दे सकते हैं, जो कि बिल्कुल हेल्दी है। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ चाट। तो मैंने चने को पहले ही चार से पाँच सीटी लगा करके उबाल लिया है। रात भर पानी में भिगो के रखा और चार से पाँच सीटी लगाई। ये देखिए चने एकदम गल गए हैं। अब बारीक कटी हुई onion लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक onion ली है बारीक कटी हुई, बारीक कटे हुए tomato और दो ग्रीन चिली को मैंने बारीक कट कर लिया है। ग्रीन चिली पूरी तरह ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, बच्चों को बना रहे हैं तो। थोड़ा सा chat masala और थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ यहाँ पे गरम मसाला। गरम मसाला पूरी तरह ऑप्शनल है। थोड़ी सी दो पिंच हींग डाल दी है मैंने और हींग के बाद मैं डाल रही हूँ गरम मसाला। थोड़ी सी, ये बहुत ज़्यादा नहीं गरम मसाला डालना है, पूरी तरह ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे और थोड़ा सा डालेंगे हम इसमें नींबू का जूस, जो कि बहुत ही टेस्ट बढ़ा देता है। नींबू का जूस चने की चाट में ज़रूर डालें। अगर आपको पसंद नहीं है अदरवाइज़ तो आप स्किप भी कर सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो हमने chat masala, नमक और प्याज टमाटर डाले हैं अच्छे से मिक्स हो जाए सारे में। और अब मैं ऐड करने वाली हूँ इसमें besan seb. ये नमकीन होती है, घर की बनी हुई नमकीन है। अगर आप चाहें तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको पसंद नहीं है, लेकिन मुझे काफ़ी पसंद है चने की चाट में ये नमकीन काफ़ी अच्छी लगती है, थोड़ी क्रिस्पी सी।
तो फ्रेंड चाट तो हमारी बन गई है, तो फटाफट से सर्व भी कर देते हैं क्योंकि सभी लोग वेट कर रहे हैं खाने का। और वैसे भी हमने इसमें नमकीन सेब डाले हैं ना, वो सील जाएंगे, वो मुलायम हो जाएंगे, तो इतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो फटाफट से हमें इसे सर्व करना है ताकि ये क्रिस्पी सी भी लगे और क्रंची सी भी लगे। प्याज टमाटर इसमें पड़े हैं तो थोड़ी क्रंची भी लगेगी। तो आप भी बनाइए, खाइए, अपने फैमिली वालों को खिलाइए और अपना एक्सपीरियंस मेरे चैनल पर कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। अगर इस रेसिपी से जुड़ा कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो आप शेयर कर सकते हैं। Thanks for watching the video. Bye bye.